दोस्तों, कई बार ऐसा होता है, चलिए सबसे पहले मैं आपको अपने Laptop के स्क्रीन पर लेके चलता हूं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे एक folder दिखाई दे रहा है। इस वाले folder को जब हम ओपन करते हैं तो इसमें लिखा हुआ था you don't currently have permission to access this folder. इसके बाद कंटिन्यू और कैंसिल का ऑप्शन आता है, इस पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट ऑप्शन आता है you have been denied permission to access this folder. उसके बाद क्लोज, और यहाँ पे folder ओपन नहीं होता है। कई बार ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा, जो कि इस प्रकार से folder पर लिखा हुआ आ रहा होगा। जो भी folder के अंदर में कुछ फाइल्स या फिर हमारे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसको हम ओपन नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण से हमारा काफी सारा काम भी उससे हैम्पर हो सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस प्रकार से अगर आपके भी कंप्यूटर में या फिर Laptop में देखने को मिल रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं इसका सोल्यूशन देने वाला हूं कि कैसे इसको हम यहां से हटाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हो हमारा YouTube channel RKS tech info. तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको देखना है कि किस folder में इस प्रकार से लॉक लगा हुआ है। जैसे कि यहां से जो folder दिखाई दे रहा है इस पे हम राइट क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक प्रॉपर्टीज का ऑप्शन आ रहा है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे कुछ एक पॉपअप यानी डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ पे ऊपर में ऑप्शन लिखा हुआ आएगा जनरल, शेयरिंग, सिक्योरिटी और भी इसमें कई सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। इसमें तीसरा नंबर का ऑप्शन है जो सबसे लास्ट वाला, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पे यहाँ पे एक देखेंगे एडिट का ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपका फिर जो है दूसरा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ भी आपको इसी तीसरे नंबर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पे अब यहाँ पे देखेंगे नीचे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिससे फुल कंट्रोल, मॉडिफाई। अब यहाँ पे जो डिनाई का ऑप्शन है इसमें सभी में टिक मार्क हुआ है, इन सभी को आपको अनटिक करना होगा। यानी कि जिस folder के अंदर में आपका लॉक लगा हुआ है या फिर जो मैंने लिखा कि उसमें परमिशन नहीं दिया जा रहा है ओपन करने के लिए, उसे डिजेबल करने के लिए यहाँ पे डिनाई वाले ऑप्शन पे जितने सभी पे टिक किए हुए इन सभी को आपको अनटिक यानी अनमार्क करना है। इसको सभी को आप यहाँ से हटाएंगे और इसके बाद अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ओके वाले बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ फिर आपको ओके करना होगा क्लिक। आप यहाँ से देखेंगे इस folder को जब मैंने अभी ओपन किया था तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आ रहा था जो मैंने आपको पढ़ के बताया पहले। अब इसको ओपन करने के लिए जैसे अगर हम डबल क्लिक करके ओपन करते हैं तो यहाँ से प्रॉपर तरीके से folder ओपन हो गया। अब इसके अंदर में जितने सारे भी हमारे फाइल्स है, जो भी हमने डॉक्यूमेंट्स रखे हैं या कुछ भी इसके अंदर में रखा है, उन सभी को हम प्रॉपर तरीके से यहाँ से ओपन करके देख सकते हैं। हालांकि ये वीडियो काफी छोटा है लेकिन आप लोगों के लिए काफी यूजफुल भी रहा होगा। जैसे कि मैंने जो आपको बताया इस वीडियो के अंदर में कि जो भी folder को ओपन करना था और ओपन नहीं हो रहा था उसको हम डिजेबल कैसे करेंगे, तो आपको मैंने प्रॉपर तरीके से इसमें बता दिया। अब आपके भी कंप्यूटर में या फिर Laptop में अगर इस प्रकार से folder में लॉक हो गया तो आप उसको अनलॉक भी कर सकते हो। वीडियो को अंत करने से पहले मैं आपको कहना चाहूंगा, अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। और ऐसे ही वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।